Dear student, we have to discuss a field with a plan. हम बात कर रहे हैं नॉर्वे की, और नॉर्वे के अंदर जो है ना हमने स्टेज वन में देखा पॉलिटिकल प्रेशर और रेजिस्टेंस, फेज़ टू के अंदर एक्सेप्टेंस, उसके बाद उसके अकॉर्डिंगली प्लान्स। तो बुनियादी तौर पर ये जो प्लान हम बात कर रहे हैं ये नॉर्वे के प्लान्स हैं जो उन्होंने प्री के प्री किंडरगार्टन की बात कर लें या अर्ली एजुकेशन की बात कर लें या ई सी ई की बात कर लें, एक ही बात है, उसमें कोई फ़र्क ज़्यादा नहीं है। तो उन उन्होंने जो नॉर्वे ने प्री किंडरगार्टन जो प्लान बनाया या अर्ली एजुकेशन का जो प्लान बनाया in terms of the skills and knowledge, तो उन्होंने उसके अंदर जो टर्मिनोलॉजी यूज़ की, उन्होंने कहा कि जी ये स्किल्स और नॉलेज की जहाँ पे बात करते हैं, ग्रेड वन से ऑनवर्ड की तो बात करते हैं, तो वो कहते हैं जी ये तो ठीक है, स्किल्स की भी बात हो गई, नॉलेज की, लेकिन यहाँ पे हम जो बात करेंगे वो कॉम्पिटेंसीज की बात करेंगे। दूसरे लफ्ज़ों में ये बात कह दें कि उन्होंने इसे एक ब्रॉड सेंस में लेके गए, क्योंकि जब हम स्किल्स की बात करते हैं तो स्किल्स डिफाइन होती हैं, करिकुलम डिफाइन होता है, और करिकुलम के अंदर हम पोर्शन बना देते हैं, और उसके अंदर आपको पता है कि हम करिकुलम के अंदर हम ये बात तय कर देते हैं कि जी इसमें नॉलेज होगा तो नॉलेज का लेवल ये होगा, स्किल्स होंगी तो ये उसकी किस्म है, ये स्किल्स उसके अंदर डेवलप होंगी, और बिहेवियर होगा तो वो ये होगा। अगर आप थोड़ा सा इसको अंडरस्टैंड करें तो बुनियादी तौर पर स्किल्स जो है ना ये माइंड मसल कोऑर्डिनेशंस है, क्योंकि जब हम स्किल्स की बात करते हैं और साइकोमोटर डोमेन की बात करते हैं तो वो बुनियादी तौर पर माइंड मसल कोऑर्डिनेशन की तरफ हम चले जाते हैं। अच्छा, इस लेवल के अंदर जब हम प्री के की बात करते हैं तो उनका कंसेप्ट ये था कि इस स्टेज के ऊपर हम स्किल्स की बात तो नहीं कर सकते कि जिस तरीके से वहाँ पे ये डिफाइन है एजु स्कूल एजुकेशन के अंदर कि इसमें ये स्किल डेवलप करनी है, तो यहाँ पे प्री के के अंदर हम उन स्किल्स की तो बात नहीं कर सकते, लेकिन अगर हम कॉम्पिटेंसीज की बात कर लें तो वो एक ब्रॉड सेंस में यूज़ हो सकता है। तो उन्होंने जो पहला आइडिया, कोर आइडिया दिया वो था कॉम्पिटेंसीज का।
फिर उस कॉम्पिटेंसीज को उन्होंने कहा कि इन कॉम्पिटेंसीज में कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, और वो कंसिस्टेंसी जो है वो उसको लिंक किया लाइफ लॉन्ग लर्निंग कैपेसिटी के साथ। जैसे हमने बात की पहले, हम इसकी एग्जांपल पहले भी आपको दे चुके हुए हैं कि हमने वहाँ पे एक जो बच्चा प्री के के अंदर मौजूद है, हमने उसके जहन में एक आइडिया डाल दिया, और वो आइडिया ये डाला कि उसने पानी का ज़िया नहीं करना। उसके बाद हमने उसको अंडरस्टैंड कराने की भी कोशिश की कि भाई देखें, अगर आज आप ये पानी ज़ाया करेंगे तो आने वाले वक्तों में ये प्रॉब्लम्स होंगे। हमने उसको एक आइडिया डेवलप किया कि जी हमने आपको जो है मुस्तकबिल में फिर पानी नहीं मिलेगा, वो भी उसका आइडिया डेवलप हो गया। अगली जो बात थी वो ये थी कि लाइफ लॉन्ग लर्निंग के अंदर उसका ये जो आइडिया डेवलप हो गया है, पहली बात कि सफिशिएंट नॉलेज है उसकी अंडरस्टैंडिंग के हवाले से, फिर वो जो नॉलेज उसने हासिल कर ली है उसके अंदर जो हमने उसकी एक होल पिक्चर बना दी है और उस होल पिक्चर के अंदर उसको हमने एक सस्टेनेबल सिटीज़न के तौर पे देखते हुए जब हमने उसको ये ज़ाहिर कर दिया है कि जी आज से दस साल बाद ये कमी हो जाएगी, पंद्रह साल बाद ये हो जाएगी, फिर हमारे पास ये हो जाएगा, इस पानी का ये फ़ायदा है, तो वो जो हमने डेली लाइफ के साथ उसको जोड़ दिया है और उसकी जो सस्टेनेबिलिटी जो है उसको हमने कितना कंक्रीट कर दिया है। तो असल जो है उन्होंने कहा कि जी हमारा जो प्लान होना चाहिए उस प्लान के अंदर जो है हम इन चीज़ों को इस अंदाज में पेश करें। ठीक है, हमें डिसिप्लिन स्पेसिफिक होना चाहिए कि बच्चे ने क्या करना है, नेचुरल साइंसेस के बारे में बताना चाहिए, सिर्फ नेचुरल साइंसेस के बारे में अलोन नहीं बताना चाहिए, बल्कि उन्होंने क्या किया कि उसको लिंक कर दें इसके साथ, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के साथ। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ गोल के साथ लिंक करने के बाद उसको अंडरस्टैंडिंग के लेवल पे ले जाएं कि उसको सफिशिएंट अंडरस्टैंडिंग हो जाए। अंडरस्टैंडिंग के बाद उसकी लाइफ लॉन्ग गोल्स जो हैं, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं और हम ज़िंदगी भर की जो इल्म की बात करते हैं, वो जो आज हमने एक बीज डाल दिया है, आने वाले वक्तों में उसे बहुत बड़ा पौधा बनना चाहिए और वो जो पौधा बनेगा वो बेसिकली चेंज लाएगा कल्चर के अंदर, वो चेंज लाएगा उसके कॉग्निटिव सिस्टम के अंदर। तो वो जो उन्होंने एक प्लान बनाया था उसको इस टर्म्स में या इस अंदाज में नॉर्वे गवर्नमेंट जो है ना वो लेके चलना शुरू किया उसने।